Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाली। फाइनल इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं, आप अपने vivo t3x 5G के फ़ोन में smart call setting को ऑन करना चाहते हैं। जितने भी स्मार्ट फीचर हैं सारे फीचर आपको बताएंगे, जिनको ऑन करके अपने फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हो, अपने फ़ोन को एनहेंस कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है, आपको थोड़ा नीचे आ जाना है। शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी नाम से ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे आप लोग क्लिक करते हैं, यहाँ पे आप लोगों को ऊपर की साइड स्मार्ट मोशन नाम से ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। स्मार्ट मोशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्मार्ट कॉलिंग नाम से ऑप्शन है, आप स्मार्ट कॉलिंग पर क्लिक करेंगे। स्मार्ट कॉलिंग पे क्लिक करने के बाद तीन प्रकार की यहाँ पे smart call से रिलेटेड आपको फीचर मिलते हैं, जैसे कि स्मार्ट आंसर, अगर इसको ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन पर कॉल आ रही है, आप अपने फ़ोन को अपने कान के पास ले जाएंगे, ऑटोमेटिक आपकी कॉल रिसीव हो जाएगी। इसके बाद है स्मार्ट स्विच, इसको अगर ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन पर बात कर रहे हो कॉल पर और फ़ोन को हैंड फ्री किए हो, और जैसे ही आप अपने फ़ोन को अपने कान के पास ले जाएंगे ऑटोमेटिक हैंड फ्री हट जाएगा। स्मार्ट म्यूट है, इसको अगर ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन पर जब भी कोई इनकमिंग कॉल आ रही है, आप अपने फ़ोन को फ्लिप कर दीजिए, उल्टा कर दीजिए, आपकी इनकमिंग कॉल म्यूट हो जाएगी। तो ये हो गया तीन यहाँ पे स्मार्ट फीचर। इसके बाद हम बैक आ जाते हैं और आपको फीचर मिलते हैं। पूरा बैक आइए दो बार क्लिक करके। इसके बाद फेस ब्यूटीफायर वीडियो कॉल है, इस पर क्लिक करते हैं। मैसेंजर, व्हाट्सअप, फ़ोन सारे ऑप्शन को ऑन कर देंगे। इन एप्लीकेशन से अगर वीडियो कॉल बात करेंगे तो फेस ब्यूटी का फीचर मिलेगा। बैक आते हैं, फ्लैश नोटिफिकेशन कॉल आने पे फ्लैश लाइट जलेगी। और इसके बाद यहाँ पे थोड़ा और नीचे आते हैं, एक्सेसिबिलिटी नाम से ऑप्शन, हम इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आप लोगों को मिलेगा, थोड़ा सा और नीचे आइएगा, सिस्टम कंट्रोल नाम से। आप जो सिस्टम कंट्रोल पे क्लिक करिए और सबसे ऊपर power button end call, अगर इसको ऑन कर देंगे तो जब भी आप power button को प्रेस कर देंगे तुरंत आपकी कॉल कट जाएगी। और इसके बाद यहाँ पे हम होम स्क्रीन पे आते हैं। कुछ फ़ोन डायलर में आपको स्मार्ट फीचर मिलते हैं, फ़ोन डायलर आप ओपन करिए। इसके बाद राइट साइड सबसे ऊपर थ्री डॉट है, थ्री डॉट पे क्लिक करिए, सेटिंग नाम से ऑप्शन मिलेगा, आप सेटिंग पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे देख पाएंगे कॉलिंग अकाउंट नाम से ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे, सिम के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर टर्न ऑन वीडियो कॉलिंग का ऑप्शन है इसको ऑन कर देंगे और एक ऑप्शन बाद में हम ऑन करेंगे, उसको आगे दिखा रहे हैं। और एक चीज़ यहाँ पे फ़ोन डायलर में आपको मिलता है सबसे नीचे कॉलर आईडी अनाउंसमेंट, इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक करते हैं, ऊपर ऑप्शन ऑलवेज कर देंगे तो जब भी कॉल आएगी नाम बोलेगा। Only when using a handset पर क्लिक कर देंगे, जब हम ब्लूटूथ से कनेक्ट किए रहेंगे अपने फ़ोन को, अगर उस समय कॉल आएगी तब सिर्फ नाम बोलेगा। यहाँ पे हम पूरा बैक आ जाते हैं, अपने फ़ोन के सेटिंग में आएंगे और सर्च करेंगे carrier, C A double R, carrier video calling. जो हमने turn on video calling on किया था वही ऑप्शन ये भी है कैरियर वीडियो कॉलिंग का। जब ये दोनों ऑप्शन ऑन रहेंगे कैरियर वीडियो कॉलिंग का और जो हमने फ़ोन डायलर में ऑन किया था, तब आप किसी को नॉर्मल कॉल करते हो तो आप वहीं से डायरेक्ट वीडियो कॉल कर सकते हैं, डायरेक्ट वीडियो कॉल में स्विच हो सकते हैं, सामने वाला का फ़ोन बस सपोर्ट करना चाहिए।